मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? ठीक है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो आपको हो जाएगा अजमेर में। यह जो है अजमेर में स्थित है। इसके बाद क्वेश्चन बोल रहा है, नमस्कार, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sandesh Institute में और मैं हूं sarvesh Srivastava. और आज मैं जीके जीएस का आज मैं क्लास लेने वाला हूं और आज के इस क्लास में कुछ इम्पॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस को मैंने सेलेक्ट किया हुआ है जो कि आपके इस एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस जो है आपसे पूछे जाएंगे। सो, आज की क्लास को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बगल में बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि जब कभी भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल जाएगा। सो चलिए हम आज की क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। यहाँ पर देखेंगे कि पहला क्वेश्चन जो होगा यह एग्जाम्स में जो है बार बार पूछा गया है और यहाँ पर जो है जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिया हुआ है यह क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में जो है कई बार पूछा गया है। सो, आज की क्लास जो है इम्पोर्टेंट होने वाली है। सो, पहला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में सबसे लंबी नहर परियोजना कौन सी है। क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भारत में सबसे लंबी नहर परियोजना जो है इंदिरा गांधी नहर परियोजना है। ठीक है, आपका आंसर क्या होगा? इंदिरा गांधी नहर परियोजना। अगला क्वेश्चन है कि रिहंद बांध कहाँ स्थित है? रिहंद बांध कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में रिहंद नदी पर है। रिहंद नदी पर जो है उत्तर प्रदेश में जो है रिहंद बांध स्थित है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? क्वेश्चन क्या कर रहा है कि सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर, और ये मध्य प्रदेश में है। ठीक है, नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में। फिर अगला क्वेश्चन है कि चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? ठीक है, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो आपका हो जाएगा राणा कुंभा ने। राणा कुंभा ने यह जो स्तंभ बनाया हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, लाहौर में शॉर्ट्स की गोली मारकर हत्या किसने की थी? लाहौर में जो है शॉर्ट्स की जो है गोली मारकर हत्या किसने किया था? तो भगत सिंह ने किया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ख्वाजा की मालगुड़ी डेज पुस्तक किसने लिखा है? ठीक है, पुस्तक का क्या नाम है? मालगुड़ी डेज पुस्तक किसने लिखा है? तो आर के नारायण ने लिखा है। यह पुस्तक जो है आर के नारायण ने लिखा है। फिर अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है कि गांधी अध्ययन संस्थान का संस्थापक किसको माना जाता है? ठीक है, यानी कि गांधी अध्ययन संस्थान का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो जयप्रकाश नारायण को। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है कि चार मीनार का निर्माण जो है किसने करवाया था? चार मीनार का निर्माण जो है किसने कराया था? ओली कुतुब शाही। ओली कुतुब शाही कहाँ पर? हैदराबाद में। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन है कि ब्लू बुक क्या है? ब्लू बुक क्या है? क्वेश्चन पूछा पूछेगा आपके एग्जाम में, तो ये होगा कि ब्रिटिश सरकार का सरकारी रिपोर्ट, जो सरकारी रिपोर्ट लगता था ब्रिटिश सरकार में, उसको जो है ब्लू बुक के नाम से जाना जाता था। ठीक है, यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो है जितने भी मैंने क्वेश्चन लिया है, आप यहाँ पर जो है इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और क्योंकि यह एग्जाम्स में जो है इस तरह के एग्जाम्स में आपके क्वेश्चंस आने ही आने हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि येलो बुक क्या है? येलो बुक क्या है? तो यहाँ पर है कि फ्रांस सरकार का सरकारी रिपोर्ट, यानी कि फ्रांस सरकार जो फ्रांस जो गवर्नमेंट है उसकी जो सरकारी जो रिपोर्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? येलो बुक बोलते हैं। ठीक है, फिर उसी तरीके से जो फिर ऑरेंज बुक क्या है? ऑरेंज बुक का मतलब क्या है कि यह नीदरलैंड सरकार है, नीदरलैंड सरकार का जो सरकारी रिपोर्ट होगा इसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑरेंज बुक बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है बोल रहा है कि केंद्र सरकार को कानूनी सलाह कौन देता है? ध्यान से समझेंगे क्वेश्चन को कि केंद्र सरकार को कानूनी सलाह कौन देता है? तो अटॉर्नी जनरल जो महान्यायवादी होता है, ठीक है, महान्यायवादी जो है केंद्र सरकार को कानूनी सलाह देता है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो होगा, यह क्वेश्चन आपके खेल से रिलेटेड है। आप लोग क्रिकेट मैच आप लोग खेलते होंगे तो उसमें क्या है कि क्रिकेट की पिच की लंबाई कितनी होती है। जो क्रिकेट टीम का जो पिच की लंबाई होती है वो होता है 22 गज। यदि हम मीटर की बात करते हैं तो ट्वेंटी पॉइंट एलेवन मीटर होगा 22 गज का, ठीक है। और क्रिकेट के बल्ले की लंबाई कितनी होती है, जो क्रिकेट होता है, क्रिकेट का जो बल्ला होता है उसकी जो लंबाई होती है 96.5 सेंटीमीटर, 96.5 सेंटीमीटर। यदि उसकी चौड़ाई देखते हैं तो 22.9 सेंटीमीटर उसकी चौड़ाई होती है और उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, 96.5 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद की परिधि कितनी होती है। जो क्रिकेट मैच में जो बॉल प्रयोग होता है उसकी परिधि की यदि हम बात करते हैं तो 22.4 से 22.9 सेंटीमीटर तक होता है। इसकी परिधि 22.5 से 22.9 सेंटीमीटर होता है, जिसकी वजन की हम बात करते हैं तो 155 ग्राम से लेकर 168 ग्राम तक का हो सकता है, ठीक है। इसके बाद क्रिकेट में स्टंप की लंबाई कितनी होती है, जो स्टंप यूज होता है उसकी लंबाई होती है लगभग 72 सेंटीमीटर होता है। उसकी जो लंबाई होती है वो 72 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। और 18 नंबर क्वेश्चन है कि गोधरा कांड कब हुआ था। गोधरा कांड जो है कब हुआ था, तो 27 फरवरी 2002 में गुजरात में हुआ था। गोधरा कांड जो है गुजरात में 27 फरवरी 2002 को हुआ था। इस तरह का क्वेश्चन जो है आपके एसएससी जीडी के एग्जाम में आना ही आना है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? ठीक है, यानी कि यदि कोई कुत्ता जो है यदि पागल है तो यदि वो काट लेता है तो कौन से आपको बीमारी होगा, वो हाइड्रोफीबिया, हाइड्रोफीबिया के नाम का एक संक्रमण होगा जो आपके बॉडी में फैलेगा, ठीक है।
इसके बाद हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो राइट बंधु ने किया था। हवाई जहाज का जो आविष्कार है राइट बंधु ने किया था। इसके बाद डायनामाइट, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो एल्फ्रेड नोबेल ने किया था, एल्फ्रेड नोबेल ने किया था। और पेनिसिलिन, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? तो फ्लेमिंग ने किया था, फ्लेमिंग ने किया था। तो यह क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं, यह जो जीके का जो क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम, एग्जाम में आने, आने हैं। सो इस क्वेश्चन को जो है आप स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और इसका आप जो है नोट्स आप बनाते रहिए। इसका जो है स्टेप बाय स्टेप जो आपको नोट्स बनता रहेगा तो क्वेश्चन का एक कलेक्शन होगा, जिससे क्या होगा कि आपको तैयारी करने में थोड़ा सा आपको आ, सिंपल हो जाएगा। और भी आपको जितने भी इसमें आप जो जितने भी क्वेश्चंस लिए गए हैं सब सारे क्वेश्चन जो है सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम्स में इस तरह के आएंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। चलिए और किसी दूसरे वीडियो में आप सभी से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।